नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BK Allrounder चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एसीफेन सिरप के बारे में पूरी जानकारी। तो दोस्तों आपसे अनुरोध है कि आप वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपको इस सिरप के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये है aceclofenac and paracetamol suspension Acefen plus syrup for paediatric use only. दोस्तों इसका इस्तेमाल जो है केवल बच्चों को कराना है, बच्चे ही इसका इस्तेमाल करें और बच्चों के लिए ही यह सिरप होती है। और दोस्तों इसका जो दोस्तों साल्ट होता है उसमें एसिक्लोफेनिक जो होता है वो पचास एम जी और पैरासीटामॉल एक सौ पच्चीस एम जी होता है हर सिरप के अंदर। और इसको दोस्तों जो है जी और इसको जो बनाया जाता है दोस्तों वो a division of Laborate Pharmaceuticals India Limited. तो दोस्तों लेबोरेट बहुत ही प्रतिष्ठित, बहुत ही बढ़िया कंपनी है दवाइयों की। इसका कोई भी प्रोडक्ट है उस पर आप बिल्कुल ही भरोसा कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया इंटरनेशनल कंपनी है, बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट इसके होते हैं, उनका काम बहुत ही बढ़िया होता है। और दोस्तों बात कर लें इसके रेट की, तो इसका जो रेट है वो पैंसठ रुपये है इस समय जो मेरे पास सिरप है इसका। और दोस्तों इस रेट किसी भी दवाई का समय के साथ जो है कम या ज़्यादा हो सकता है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं कि इसका इस्तेमाल किन किन समस्याओं में करना चाहिए। तो इसका दोस्तों इस्तेमाल जो है सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि इसका इस्तेमाल केवल बच्चों को कराना है। और बच्चों को यदि बुखार की समस्या है या हाथ पैरों में दर्द हो रहा है या सिर दर्द हो रहा है या पसलियों में दर्द है या पैर में दर्द है या हाथ में दर्द है या मोच है या चोट है या कोई जख्म हो गया है या चोट लगी हुई है जिसके कारण दर्द हो रहा हो, कहने का मतलब एसिक्लोफेनिक इसमें जो साल्ट होता है, इसका जो कंटेंट है उसमें एसिक्लोफेनिक होने के कारण ये हर तरह के दर्द में बहुत ही बढ़िया काम करती है और बहुत ही अच्छा काम करती है। और दोस्तों बात कर लें पैरासीटामॉल की, तो पैरासीटामॉल भी इसमें होता है, इसलिए यह बुखार में भी अच्छे से यूज की जा सकती है। बुखार में भी इसका बहुत ही बढ़िया रोल होता है, बुखार में ये बहुत ही बढ़िया काम करती है। और बात कर लें दोस्तों इसके डोज की, तो देखिए दोस्तों ये पैक इस डिब्बे के अंदर निकलेगा। साठ एम एल की ये सिरप होती है Acefen Plus. और इसका ये जो ढक्कन है दोस्तों, इसके ढक्कन में डोज के हिसाब से जो है माप लिखी हुई होती है, इसी हिसाब से आपको बच्चों को पिलाना है। ये देखिए दस एम एल, पाँच एम एल, सात पॉइंट पाँच एम एल, दो पॉइंट पाँच एम एल। तो दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि किस उम्र के बच्चों को ये कितनी सिरप पिलानी चाहिए। तो दोस्तों जो जीरो से छः महीने के बच्चे हैं, जी हाँ दोस्तों, जो एक दिन से छः महीने तक के बच्चे हैं और यदि उनको बुखार या हाथ पैरों में दर्द या सिर दर्द या सर्दी या सीने में जकड़न या दर्द है, इनमें से मतलब किसी भी प्रकार का दर्द है या बुखार है, तो एक दिन से छः महीने तक का जो बच्चा है उसको जो है इस सिरप का इस्तेमाल दो पॉइंट पाँच एम एल सुबह और दो पॉइंट पाँच एम एल सिरप शाम को पिलानी चाहिए। मतलब ढाई एम एल सुबह, ढाई एम एल शाम को पिलानी चाहिए। और छः महीने से बड़ा बच्चा जो है दोस्तों, एक साल तक का, लगभग छः महीने से एक साल तक का जो बच्चा है उसको इस सिरप का इस्तेमाल जो है पाँच एम एल सिरप सुबह और पाँच एम एल सिरप शाम को पिलानी चाहिए। बच्चों के डॉक्टर से सलाह लेने के बाद, किसी भी पीडियाट्रिक फिजिशियन से संपर्क करने के बाद ही आप इसका इस्तेमाल करें। और दोस्तों जो एक साल से दो साल के बच्चे होते हैं उनको इस सिरप का इस्तेमाल साढ़े सात एम एल सिरप सुबह, साढ़े सात एम एल सिरप शाम को पिलानी चाहिए, डॉक्टर की देखरेख और डॉक्टर के परामर्श के अनुसार। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि किसी भी दवाई का इस्तेमाल अपनी मर्जी से घर पर बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, यह आपके लिए हानिकारक हो सकता है। ये जो मैं वीडियो में आपको इस सिरप के बारे में या किसी भी दवाई के बारे में जानकारी देता हूँ वो केवल आपका नॉलेज बढ़ाने के लिए देता हूँ, ना कि इसलिए कि आप किसी भी दवाई का इस्तेमाल घर पर अपनी मर्जी से करने लगें। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। दवाई का इस्तेमाल डॉक्टर के सलाह और परामर्श के अनुसार ही करना चाहिए। और दोस्तों बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो aceclopara syrup जो होती है दोस्तों, एसिक्लोफेनिक पैरासीटामॉल, जिसको कि साल्ट में डॉक्टर लोग एसिक्लोपैरा कहते हैं, एसिक्लोपैरा साल्ट का कोई भी टेबलेट या सिरप का दोस्तों बहुत ही कम साइड इफेक्ट देखा जाता है या बिल्कुल भी नहीं देखा जाता है। फिर भी हज़ार में दो चार लोगों को इस इससे जो दिक्कत होती है वो ये होती है कि बच्चों को शरीर में जो है चकत्ते पड़ सकते हैं, दाने निकल सकते हैं, घमौरिया टाइप की लाल निकल सकती हैं। तो यदि ऐसी कोई भी समस्या आपके बच्चे को इस सिरप को पिलाने के बाद होती है तो इसका इस्तेमाल तुरंत ही रोककर अपने फिजिशियन से संपर्क करें, अपने डॉक्टर से तुरंत ही सलाह लें, उसके बाद ही सिरप का इस्तेमाल करें यदि वो सजेशन दें तो। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आज जो मैंने आपको एसीफेन सिरप के बारे में जानकारी दी है वो आपको समझ में आई होगी, पसंद आई होगी। तो आपसे फिर से एक बार अनुरोध है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें और हमारे वीडियो को लाइक शेयर करके शेयर ज़रूर कर दें। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे फिर किसी दिन नए वीडियो के साथ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, आप अपना ख्याल रखिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।